स्वागत है दोस्तों आपके चैनल techstudy पर। आज की क्लास में बात करेंगे चालक, अचालक, अर्धचालक और इसके साथ cable और wire के बारे में। यह बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसमें से अक्सर क्वेश्चन बनते हैं। और उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। ये आपका इलेक्ट्रीशियन का चैप्टर फोर्थ है और हमारा चैनल अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए techstudy। तो शुरू करते हैं सबसे पहले चालक, अचालक और अर्धचालक के बारे में। तो इन तीनों में डिफरेंट मैं बारी बारी से बताऊंगा। उससे पहले आप ये देखिए, चालक, सबसे पहले चालक को, चालक क्या होता है, इसे इंग्लिश में conductor कहते हैं। और चालक क्या होता है ये देखिए, वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित हो सके, मतलब वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित हो सके। और ये होता किसकी वजह से? ये होता है उस किसी पदार्थ के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन का प्रवाह सरलता से हो जाने के लिए। इससे ये भी कह सकते हैं कि वे पदार्थ जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर्याप्त होती है या मुक्त इलेक्ट्रॉन का प्रवाह सरलता से हो जाता है, उन्हें विद्युत का चालक या विद्युत चालक कहते हैं। इसमें मैंने नोट में एक और लिखा है कि नोट में ये भी देखिए कि पदार्थों में मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या जितनी अधिक होगी वह उतना अच्छा क्या होगा, चालक। आप एक बात याद रखिए, किसी पदार्थ के अंदर हीट यानी गर्मी और ऊष्मा और विद्युत धारा उसके अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन के वजह से ही फ्लो होती है। उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन, फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वही एक दूसरे इलेक्ट्रॉन को देते जाते हैं, जिससे वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर फ्लो हो पाती है। तो मैंने क्या कहा, चालक किसे कहते हैं, वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा आसानी से प्रवाह हो जाए या वे पदार्थ जिनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या पर्याप्त होती है, उन्हें चालक पदार्थ कहते हैं। उसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़ के देखो, मैंने एक नोट के बाद ये लिखा है, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, हर बार पूछा जाता है कि सबसे, सबसे अच्छा चालक पदार्थ कौन सा है। तो चांदी है, चांदी क्या, चांदी सबसे अच्छा चालक होती है, सबसे अच्छा। इसमें क्या होता है, ये सबसे ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये पदार्थ ऐसा पदार्थ है, इसकी जो आखिरी कक्षा, आखिरी सेल्स होती हैं, उनमें सबसे ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। जैसे इसे एजी लिखते हैं और इसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है, 47।
जैसे मैंने एग्जाम्पल में लिखा है, जैसे आपने सभी सुने हैं, सभी अधिकतर धातुएँ होती हैं वो सभी चालक होती हैं। अधिकतर धातुएँ, कुछ ही धातुएँ हैं जो चालक नहीं होती, जिनमें से कुछ निम्न मैंने लिख दी हैं, जैसे चांदी हुई, सोना हुआ, तांबा हुआ, एल्यूमिनियम हुआ, और भी काफ़ी सारे नाम। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक आपका अचालक। यानी अचालक क्या होता है, आप इतना मान लीजिए अचालक एकदम चालक का उल्टा होता है। कैसा उल्टा होता है? जैसे चालक में विद्युत धारा प्रवाहित हो जाती है और अचालक में बिल्कुल भी नहीं होती, कतई नहीं होती। आपका है कि करंट देते रहो तो करंट नहीं जाओगे। देख लीजिए एक बार, वे पदार्थ अचालक, वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं हो पाती। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन, क्या होते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या ना के बराबर होती है। भाई कोई फ्री इलेक्ट्रॉन होंगे, मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे, उनकी पदार्थ के अंदर मुक्त इलेक्ट्रॉन होंगे, जो इलेक्ट्रॉन उन्हें फ्लो कर रहे हैं, एनर्जी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा रहे हैं, वो होंगे ही नहीं तो विद्युत धारा कैसे चली जाएगी, नहीं जाएगी। ठीक, जैसे कौन कौन से पदार्थ होते हैं, जैसे रबड़ होता है, इसमें बिल्कुल नहीं होते, कागज़ होता है, मतलब देखो हर एक वस्तु, हर एक पदार्थ, हर एक ऑब्जेक्ट, सभी में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, लेकिन इतने कम होते हैं वो हमारे किसी काम के नहीं होते हैं। आप बात कीजिए चीनी मिट्टी, लकड़ी की, प्लास्टिक की और पीवीसी, जिसकी फुल फॉर्म पॉलीविनाइल क्लोराइड होती है। उसके बाद एवोनाइट, ये एक रबड़ जैसी होती है, लेकिन रबड़ से काफ़ी ज़्यादा कठोर होती है। ठीक है, अभ्रक, अभ्रक इसे एक माइका भी कहते हैं। जैसे हमें प्रेस होती है, प्रेस के अंदर एक पत्ती सी लगी रहती है, आई मीन पत्ती जैसे आपने मिट्टी कलर की देखी, चूना जैसी, वो अभ्रक होता है। और उसके बाद आप याद रखिए, कहाँ जितना मैं बता रहा हूँ उतना याद रखिए। उसके बाद टॉपिक लेते हैं अर्धचालक। जैसा कि नाम से आपको समझ में आ रहा है, अर्धचालक, इसे semiconductor भी कहते हैं। अर्धचालक क्या होता है, जैसे मैं आपको बता दूं, एक चालक होता है जिसमें विद्युत धारा फ्लो हो जाती है, एक अचालक होता है जिसमें बिल्कुल ही नहीं होती। तो अर्धचालक मतलब इन दोनों के बीच का, या यूँ कहो कि इन दोनों के बीच का कॉम्बिनेशन। अब कॉम्बिनेशन जैसे, जैसे वे पदार्थ ना तो अच्छे चालक होते हैं, मतलब वे पदार्थ ना तो अच्छे चालक होते हैं और ना ही अच्छे अचालक होते हैं, उन्हें अर्धचालक कहते हैं। मतलब जिनमें से ना तो अच्छे से विद्युत धारा प्रवाहित होगी और ना ही बिल्कुल भी नहीं होगी, ऐसा भी नहीं, मतलब कुछ हद तक होगी, थोड़ी बहुत होगी, मतलब चालक से कम रहेगी, अचालक से थोड़ी ज़्यादा रहेगी, इसलिए इन्हें अर्धचालक कह देते हैं।
अब इनका भी कोई रीज़न होता होगा, तो इनका क्या रीज़न होता है, इनमें भी यही वही फिनोमेना होता है, जैसे इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या चालकों से कम होती है और अचालक से ज़्यादा होती है। इसमें आप दो ही नाम रख, याद रखिए, और दो नाम कौन कौन से हैं, वो ऐसे पदार्थ हैं। तो क्या है, एक जर्मेनियम हो गया, एक सिलिकॉन हो गया। तो मैं आपको बता दूं सिलिकॉन क्या होता है, जैसे आपने चिप देखी है, जैसे ब्लैक बुक कहते हैं, आपने चिप तो यूज की है ना, तो चिप क्या होती है, सिलिकॉन की बनी होती है। और Electrician में अधिकतर आईसी वगैरह इसी पदार्थ की बनी होती हैं, सिलिकॉन की। जो ब्लैक ब्लैक जहाँ भी आपको दिख जाए ना, वो सिलिकॉन ही होता है। इसके बाद देखते हैं तार और cable के बारे में। अगर बात की जाए कि इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अगर पूछा जाता है, तो ये भी एक उनमें से एक टॉपिक है जिससे इंटरव्यू में अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तार और cable अक्सर किसी किसी को पता ही नहीं है, मतलब अधिकतर स्टूडेंट, मैं आपकी नहीं कह रहा, मैं अधिकतर स्टूडेंट को ये कह रहा हूँ कि उन्हें ये पता ही नहीं है कि तार और cable में अंतर क्या होता है, वो दोनों को एक ही समझते हैं। यानी अब मैं आपको बता दूं, तार जिसे इंग्लिश में wire कहते हैं तथा cable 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 English शब्द ही है ये। तो सबसे पहले इन दोनों में आप थोड़ा सा मैं एक, एक लाइन में अंतर बता दूंगा, आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे दोनों में अंतर क्या होता है थोड़ा सा। तो सबसे पहले देखो आप तार के बारे में, तार क्या होता है, देखो तार क्या होता है, चालक होता है। चालक मतलब जिसमें से करंट फ्लो हो जाएगा, चालक होगा, ठीक। और तार का जो आकार कैसा रहता है, गोल रहता है। जैसे ये तार है, जैसे मैंने डायग्राम बनाया, ये तार है, तार का क्या है, इसका डी मतलब डायमीटर यानी कि व्यास एक समान होता है, यानी हर पॉइंट पर एक समान होता है। यहाँ पे इसका डायमीटर कुछ है तो हर पॉइंट पर इसका डायमीटर एक समान ही होगा। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे थोड़ा कम है तो यहाँ पे ज़्यादा, ऐसा कुछ नहीं है। जब इसका सभी स्थान पर व्यास समान होगा तो इसका काट क्षेत्रफल गोल होगा, यानी इसका डायमीटर की बात की जा रही है तो इसका जो काट क्षेत्रफल यानी ये सामने से देखने पर उभरा हुआ भाग है, दिख रहा है, वो कैसा होगा, गोल होगा। कभी भी तार का क्षेत्रफल त्रिभुजाकार, आयताकार नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ गोल होगा। और उसके बाद आखिर में इस पर पीवीसी या इंसुलेशन नहीं होता। अब पीवीसी या इंसुलेशन क्या होता है, मतलब एक अचालक पदार्थ होता है जिसकी वजह से आप इसे पकड़ो तो इस पर करंट नहीं लगता, ठीक है। तो इस तार में ये इसके ऊपर नहीं होता, ठीक। उसके बाद आप देख लो थोड़ा सा cable को भी। cable क्या होता है, ये तार पर इंसुलेशन या पीवीसी चढ़ा दी जाए तो उसे cable कहेंगे। तार पर अगर इंसुलेशन या पीवीसी की लेयर को चढ़ा दिया जाए तो वह cable बन जाएगा। और महत्वपूर्ण बात यह कि ये दो या दो से ज़्यादा cable के भी होते हैं, यानी कि दो या दो से ज़्यादा cable को एक संयोग किए हुए होते हैं। जैसे एक ये cable है, ठीक है, तो इसके अंदर भी ये सपोज करो दो या दो से ज़्यादा तीन चार cable को भी बीच में बना करके एक संयोग करके बना हुआ भाग भी cable ही कहलाता है। जबकि तार में ऐसा कुछ नहीं होता, तार सिंगल होता है, नंगा होता है। इसके बाद देख लेते हैं टाइप ऑफ wire के बारे में, यानी तार कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से प्रकार के होते हैं। जैसा कि आपने अभी तक नाम सुना है उन सभी के बारे में बता रहा हूँ, थोड़ा सा दो तीन और ज़्यादा बता दूंगा मैं। एक होता है कॉपर wire, आपने सुना है, एल्यूमिनियम wire होता है, जो भी आपने आपको पता है। उसके बाद होता है एक नाइक्रोम wire. इसमें क्या होता है, यह तार होता है, ये मिश्र धातु का बना होता है और ये किस किस दो पदार्थों का बना होता है, यह निकल और क्रोमियम का बना होता है, जिसमें निकल 80% और क्रोमियम 20% मिला होता है। निकल 80% और क्रोमियम 20% मिला होता है। आप नाम से याद रखिए, nichrome, nickel chromium, nickel chromium, nichrome, नाई से निकल, क्रोमियम से क्रोमियम, ठीक। और क्या होता है, 80 और 20 का अनुपात रहता है। उसके बाद आपका यूरे का wire, यूरे का ये भी एक प्रकार का मिश्र धातु का बना होता है। क्या होता है, ये भी एक मिश्र धातु का बना होता है, मिश्र धातु ही कहलाती है। इसमें क्या होता है, तांबा और निकल, मतलब इसमें तांबा और निकल का मिश्रण होता है। ये इसमें तांबा 60% तथा निकल 40% मिक्स रहता है, ठीक। ये पूछा जाता है क्वेश्चन में, हर बार पूछा गया है, इसलिए मैं आपको करा रहा हूँ, अदरवाइज कोई इंपॉर्टेंट नहीं रहता ये। उसके बाद आपका जी आई wire, जिसे आप बस याद रखिए galvanise iron wire, galvanise iron wire, जैसा आपने मार्केट में देखा होगा लोहे का तार बोलते हैं, उसे जी आई wire ही बोलते हैं। और इसके बारे में एक चीज़ और याद रखिए, ये क्या होता है, ये सबसे ज़्यादा मजबूत होता है, सबसे ज़्यादा, इसीलिए इसका प्रयोग क्या करते हैं, इसीलिए इसका प्रयोग अर्थिंग वगैरह के लिए किया जाता है, या कपड़े सुखाने के लिए, रस्सी बांधने के लिए इसी का प्रयोग करते हैं। उसके बाद आखिर में आता है फ्यूज wire. अब मैं फ्यूज wire आपको बता दूं, जैसे आपने कहीं देखा होगा सोल्डरिंग में जिस wire को प्रयोग किया जाता है उसे फ्यूज wire कहते हैं। आप टीवी या फ़ोन सही करने वाले के पास आपने देखा होगा तो क्या है ना, आपके मदरबोर्ड हुआ, प्लेट हुआ, फ़ोन प्लेट हुआ, उस पर कुछ आईसी वगैरह को टाँका रखने में जिस एक पतले से छोटे से wire का प्रयोग करते हैं ना, उसे गला करके उसे उसके ऊपर टाँका रखने के लिए प्रयोग किया जाता है। ये भी मिक्सर होता है, मिश्र धातु का बना होता है, इसे टाँका रखने में प्रयोग किया जाता है, उसे फ्यूज wire कहते हैं। इसके बाद आपका बचता है type of cables, type of cables. तो इन्हें भी समझ लीजिए, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। इसमें आप एक cable होती है वी I R cable और सेकंड होती है पी वी सी cable. तो वी आई आर क्या होता है? V I R, V I R की फुल फॉर्म होती है वेल्केनाइज इंडियन रबर। मैं लिख देता हूँ, ये लिख दिया वेल्केनाइज इंडियन रबर। ये दो तीन बार पूछा जा चुका है कि वी I R C की फुल फॉर्म क्या होती है, तो वेल्केनाइज इंडियन रबर cable, ठीक। तो इसमें क्या होता है, वी I R cable के अंदर क्या होता है कि इसमें तांबे का तार होता है, तांबे का wire होता है, तांबा यानी कि कॉपर जिसका wire होता है, उसके ऊपर वी I R की एक इंसुलेशन चढ़ाई जाती है, उसे cable बनाया जाता है। मैंने क्या कहा, cable क्या होता है, तार के ऊपर इंसुलेशन चढ़ाई जाती है, तो तार के ऊपर वी I R की इंसुलेशन चढ़ाई जाती है, जिससे वह वी I R cable बन जाती है। उसके बाद आखिर में आता है आपका पीवीसी cable. पीवीसी cable जिसे पॉलीविनाइल क्लोराइड, इसकी फुल फॉर्म पॉलीविनाइल क्लोराइड होती है। इसमें क्या होता है, इसमें भी तांबे का तार होता है, यानी तार होता है, उसके ऊपर पीवीसी की इंसुलेशन चढ़ाई जाती है, जिससे वह पीवीसी cable बन जाती है। तो यहाँ आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। सभी टॉपिक मेरे अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू एग्जाम of view and most important question के अकॉर्डिंग मैंने सभी मटेरियल यहाँ पे आपका चैप्टर फोर्थ Electrician के चैप्टर फोर्थ यहाँ पे कंप्लीट होता है। अगर आपको इन सभी के सभी Chapter wise सभी की पीडीएफ चाहिए, सभी ITI के सभी चैप्टर की पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारे telegram को पर जाइए और उसे सर्च कीजिए। सर्च करने के लिए मैं आपको बता दूं, हमारे डिस्क्रिप्शन में देखिए तो उसमें आपको एक लिंक दे दिया जिसमें एट द रेट करके techstudy stud techstudy लिखा है, पूरा स्पेलिंग देखिए, उसे सर्च मारोगे techstudy नाम से टेल, उसमें ग्रुप मिल जाएगा। उस पर आपको क्या है कि सभी Chapter wise पीडीएफ, सभी चैप्टर का, ईडी का, Electrician का, Fitter का, Imploybility skills का, सभी का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। जैसे मैं कराते हुए जा रहा हूँ वैसे कम्प्लीटली पीडीएफ एकदम इससे भी बेहतर। तो उसे ज्वाइन कीजिए। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए। Thank you.